Hello Students, इस वीडियो में आप एक एक्जाम्पल देखते हैं, ठीक है ना, अए जथीवरम, तो क्या है आपका, कि फॉर्स्ट जो है आपका, क्या है दा एंगल आपोजीट टू इकवल साइड और ट्रियंगल आप एकवल, ठीक है, यहां पे, क्या है आपका, कि अगर कोई भी टू एंगल आपोजीट टू इकवल साइड है, अगर उसका आपोजीट एंगल होगा, तो वह भी क्या होगा, इकवल होगा, हम लोग को प्रूब क्या करना है, यहां यह ए बी सी हो गया, ठीक है, कल एक एकजाम्पल हम देखेते हैं, जिसमें क्या था, कि इस टाइप से था ना, कि अगर टू लाइन्स है, इंट, बाइसेक कर रहा है एक दूसरे को, ठीक है, देन प्रूब दाइट क्या चीज, कि ए ट्राइंगल बाइसेक कर रहा है, ओपे, तो ट्राइंगल क्या चीज, ए ओ डी कॉंग्रेंस ट्राइंगल सी ओ भी हम लोग को प्रूब करना था, तो व एक्वल होगा है तो घिवेन में क्या दिया है आपके पासं एवेन मेंहों घ्लीक za टूयर्स एक्वलत में गया ग्यां अबggakर गद्यों दिखाना है प्रूब करना है और सब्कीORT कि नेंगल कि छेंगल्हें न मीश्यक्ति और परबहं को runt surveillance कॉंड्य तो यहाँ हम लोग पर ना पड़े अगर काम लोग कर एकल अइसा एक लाइन की स्टाइन ठीक है जो में यह टोनुं एकल पार्ट में डिवाइड कर दें एकल इकल पार्ट कि angle B A M is equal to angle C A M हो जाए ठीक है यह हो गया अब प्रूप में आते हैं तो प्रूप में हम लोग क्या लिख सकते हैं कि यह side क्या है इसके equal है ठीक है ना A B is equal to A C side angle side हम लोग कर रहाते हैं तो side angle side से ही जलेंगे पहला side मिल गया अब angle क्या B B a M थीक है ना angle B a M is equal to angle C A M फिक है यह तो आपको क्या होगिया गीवें ओगया ठीक है और यह आपको क्या हो गया बयारी कंस्ट्रक्शन हो・सुह ना यह कहा से लिए हम लोग नोग तो बयक रिच्च्छन के लिना और उसके बाद से हम लोग लिख सकते हैं क्या am is equal to am, common, ठीक है, am is equal to am क्या हो जाएगा, common हो जाएगा, दोनों triangle के लिए, तो अब हम लोग क्या का सकते हैं, बाई, sas criteria क्या हो जाएगा, criteria, triangle a, sorry, कौन-कौन triangle b, a, m, ठीक है, congruence to triangle क्या हो जाएगा, c, a, m, देखे रहा है न, side, angle side से, यह क्या हो गया, आपका दोनों triangle क्या हो गया, congruent हो गया, तो congruent हो गया, तो अब हम लोग, आप लोग को बताएथे, cp, ct, corresponding part of corresponding triangles, तो उसमें क्या होता है कि, आपका सारा side और सारा angle क्या होता है, equal होता है to corresponding sides, और corresponding angle, तो अब हम लोग क्या कह सकते हैं, angle b is equal to angle c, द तो इसी तरह आपका एक्जामपल होगा फर्स एक्सराइज में उसको हम लोग करेंगे आप हम लोग नेक्ट वीडियो में नेक्ट थियोरम को देखेंगे ठीक है ओके थाइंक यू